हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल Brij Tech में। आज इस Video में हम बात करने वाले हैं whatsapp के नए अपडेट के बारे में। जी हाँ, whatsapp अगर आप चलाते हैं, आपके पास दो मोबाइल नंबर हैं और दो अलग-अलग whatsapp आप डाउनलोड किए हुए हैं और दो अलग-अलग मोबाइल नंबर को दो अलग-अलग whatsapp में आप यूज भी कर रहे हैं। आपको पता है, या तो आप यहाँ पर अलग अपने फ़ोन में whatsapp क्लोन कर लेते हैं या whatsapp का अलग-अलग यहाँ पर डाउनलोड करके एप्लीकेशन और उसमें आप login करके चलाते हैं अपने whatsapp को। तो लेकिन अब whatsapp पर एक जो नया अपडेट आया है, जो एक नया फीचर आया है, उससे क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, अब आप अपने whatsapp को ए, अपने whatsapp में अलग-अलग मोबाइल नंबर के मल्टीपल मोबाइल नंबर को ऐड कर सकते हैं अपने एक ही whatsapp में। जी हाँ, एक whatsapp रहेगा और अलग-अलग multiple account होंगे और उसको आप यहाँ पर login और लॉग आउट कर सकते हैं। उ-, उसके हिसाब से यहाँ पर आपका whatsapp का अपडेट आया हुआ है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए, अगर आप इस अपडेट को चाहते हैं तो इसको अपडेट कहाँ मिलेगा, ये आपको तरीका यहाँ पर फॉलो करना है। तो यहाँ पर देखिए, मैं अपने प्रोफाइल पर क्लिक करता हूँ, ऐसे ही आपको भी बना होगा। अपने प्रोफाइल पर जैसे आप क्लिक करते हैं, अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर, अ, जहाँ मेरा नाम लिखा हुआ है उसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक एरो का जो है सिंबल दिखेगा, उस पर आपको यहाँ पर टैप करना है। जैसे आप टैप करते हैं तो नीचे देखिए मेरा मोबाइल नंबर दिख गया, जो कि मेरा पहला अकाउंट है। और दूसरा अकाउंट ऐड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि ऐड अकाउंट का एक नया ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको नया अकाउंट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इस पर हम करते हैं यहाँ पर ऐड अकाउंट पर टैप, और जैसे यहाँ पर टैप करते हैं तो कुछ इस तरह से एक नया फिर से इंटरफेस खुल जाता है। जैसा आप whatsapp जब login करते हैं, जब पहली बार अपने whatsapp को login करते हैं अपने मोबाइल नंबर से, कुछ इस तरह से ही आपको देखने को मिलता है और वैसे ही अब आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर मांग रहा है और मैं अपना यहाँ पर दूसरा मोबाइल नंबर डालूंगा फ्रेंड्स, और दूसरा नंबर ना-, डालने के बाद यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर प्रोसीड करूंगा। मैं यहाँ देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अपने, अ, जो है, अ, whatsapp को यहाँ पर, अ, प्रोसीड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी मैं डाटा जो है वो उसका यहाँ पर नहीं रिकवर करता हूँ, यहाँ पर इसकी पे क्लिक कर दूंगा। अब देख सकते हैं मेरा नाम आ चुका है और यहाँ पर कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए whatsapp यहाँ पर दो अलग-अलग अकाउंट यहाँ पर login हो जाएंगे और उसके बाद अब मैं यहाँ पर दिखाता हूँ कि होता क्या है और कैसे यहाँ पर दिखता है। देखिए यहाँ पर पूरा whatsapp दिख रहा है, अभी कोई मैसेज यहाँ पर सेंड नहीं किया गया है, सेंड मैसेज पे आ रहा है। अगर मैं यहाँ पर किसी को मैसेज करना चाहता हूँ मान लो, तो यहाँ पर मैसेज भी कर देता हूँ मैं। यह देखिए यहाँ कर दिया मैंने किसी को मैसेज, अलग अकाउंट है तो ये पहला अकाउंट जिस पे मैंने ये मैसेज किया। अब दूसरी, अ, दूसरा फ्रेंड्स यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर फिर से देखिए आप यहाँ पर स्विच अकाउंट पे जाएंगे, थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए स्विच अकाउंट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर स्विच अकाउंट करूंगा ये तुरंत ही स्विच हो जाएगा। आप स्विच अकाउंट पे क्लिक करते हैं, दूसरा अकाउंट यहाँ पर फिर से दिख जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दूसरा अकाउंट जैसे मैंने स्विच किया, देखिए यहाँ पर दूसरा अकाउंट भी ओपन हो गया जिसके अंदर यहाँ पर लोगो बना हुआ है और ये पूरे मैसेज यहाँ पर दिख रहे हैं। और यहाँ पर अगर मैं फिर से क्लिक करता हूँ, यहाँ पर थ्री डॉट्स पे जाता हूँ, यहाँ पर देखिए अलग अकाउंट पे क्लिक करना है, दूसरे अकाउंट पे यहाँ पर दूसरा अकाउंट भी स्विच होगा। एक में यहाँ पर स्विच अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, दूसरे में यहाँ पर ऐड अकाउंट का ऑप्शन दिखता है जो प्राइमरी होता है। तो Video में इतना फ्रेंड्स, आपको Video से कुछ सीखने को मिला है तो Video को Like करिएगा। अगर आपको अपडेट नहीं मिला है तो आपको अपना whatsapp अपडेट करना है, हंड्रेड परसेंट ये भी आपको अपडेट मिल जाएगा। Video में इतना ही फ्रेंड्स, Video में मिलते हैं नए Video में। Take care, bye bye.